हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग SBILIFE stock के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। स्टॉक एक ऐसे लेवल पर खड़ा है जहां से आपको आने वाले समय में एक बड़ा मूव देखने को मिल सकता है। तो सबसे पहले हम लोग यहां पर ये फाइंड आउट करेंगे कि हमने इस स्टॉक को क्यों सेलेक्ट किया है, क्या हमारा एंट्री प्राइस होगा, क्या स्टॉप लॉस होगा और क्या हमारे पॉसिबल टारगेट हो सकते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो मैं टाइम फ्रेम यूज कर रहा हूँ वो है डेली का। तो आइए सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं क्या करने जा रहा हूँ, एक सिंपल हॉरिजॉन्टल लाइन को ड्रॉ करने जा रहा हूँ। तो जैसा कि आपको पता होगा मैं सिर्फ और सिर्फ Price Action का यूज करता हूँ। अगर आप कोई भी इंडिकेटर या ऑसिलेटर यूज करके अच्छा पैसा कमा रहे हैं देन आप उसे यूज कर सकते हैं, but in my case I use only price action. तो आप यहाँ पर एक सवाल कर सकते हैं कि सर आपने ये हॉरिजॉन्टल लाइन ही ड्रॉ क्यों किया। तो आप यहाँ पर देखेंगे जो प्राइस था हमेशा इस लेवल पर एक Resistance फेस करता था। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं जब भी प्राइस इस लेवल को टच करता था हमें डाउन साइड में एक मूव देखने को मिलता था, बट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में हमें इसका एक Breakout देखने को मिल रहा है। तो आप इसे कह सकते हैं Resistance का breakout. So that is our first reason for selecting this stock. अब बात करते हैं इस स्टॉक के ऑल टाइम हाई की। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ता है कि चार्ट को लेफ्ट हैंड साइड में स्क्रॉल करके ये देखना पड़ता है कि ये कंपनी लिस्ट कब हुई थी और इसका ऑल टाइम हाई क्या था। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो कंपनी लिस्ट हुई थी समवेयर इन 2017 एंड इसका जो ऑल टाइम हाई था वो था समवेयर अराउंड 1380 के आसपास। एंड लास्ट ट्रेडिंग सेशन में हमें इसका भी Breakout देखने को मिल रहा है। दैट मीन्स कि सेकंड रीजन इस स्टॉक को जो सिलेक्ट करने का है वो है ऑल टाइम हाई का Breakout. अब बात करते हैं पैटर्न की। तो यहाँ पर मैं एक सिंपल पैटर्न ड्रॉ करने जा रहा हूँ जिसे हम लोग बॉक्स पैटर्न कहते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं स्टॉक जो था काफ़ी लंबे समय से इस छोटे से रेंज में ट्रेड कर रहा था, जिसे हम लोग बॉक्स पैटर्न या कंसोलिडेशन जोन कहते हैं। एंड लास्ट ट्रेडिंग सेशन में हमें इसका भी Breakout देखने को मिल रहा है। दैट मीन्स कि थर्ड रीजन इस स्टॉक को जो सिलेक्ट करने का है वो है कंसोलिडेशन जोन या बॉक्स पैटर्न का Breakout. आपने जिस प्रकार से पढ़ा है आप उसे वो कर सकते हैं। अब बात करते हैं वॉल्यूम की। तो ये रहा हमारा वॉल्यूम और आप यहाँ पर देख सकते हैं जो लास्ट ट्रेडिंग सेशन का जो वॉल्यूम है वो नॉर्मल डेज के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा है। जैसा कि मैं आपको हमेशा बताता हूँ कि अगर प्राइस बढ़ रहा है विथ इंक्रीमेंट इन वॉल्यूम तो ये जो साइन होता है ये होता है बुलिशनेस का, और ऐसे केसेस में प्राइस के ऊपर जाने की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। दैट मीन्स कि यहाँ पर हमारा मल्टीपल ब्रेकआउट्स थे और वॉल्यूम भी इसको support कर रहा है। अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 1450 के अगर ऊपर निकलता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस हम लोग रखते हैं प्रीवियस Swing लो, एक ऐसा लेवल जहां से प्राइस बार-बार एक रिवर्सल दिखाता है, जो कि आ रहा है One two four zero rupees closing basis पर। अब बात करते हैं टारगेट की। तो जैसा कि अभी हमने देखा कि इस स्टॉक ने अपने ऑल टाइम हाई का BREAKOUT दिया है, तो ऐसे केसेस में क्या होता है कि अप साइड में हमारे पास कोई भी रेजिस्टेंस नहीं होता है जहां से हमें एक रिवर्सल देखने को मिले। तो इस केस में हम लोग क्या करते हैं, हर एक फाइव टू टेन परसेंट के मूव पर पार्शियल प्रॉफिट बुक करते हैं। लेट से कि मेरे पास हंड्रेड क्वांटिटी है और स्टॉक जो है फाइव परसेंट अप मूव करता है, तो यहाँ पर मेरे ऊपर डिपेंड करता है कि मैं यहाँ पर कितनी क्वांटिटी बुक करना चाहता हूँ। हो सकता है मैं टेन क्वांटिटी बुक करूँ या फाइव क्वांटिटी बुक करूँ, ये पूरी तरह से आपके रिस्क मैनेजमेंट पर डिपेंड करता है। तो आई होप कि आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। Thanks for watching.